दोस्तों एक होर रिपोर्ट लेके हाज़नाते आज दी इस रिपोर्ट विच मैं गाल करांगा पंजाब दे राजपाल गवर्नर रहे सुरिंदरनाथ अते उना दे परिवार दे नौ होर मेंबरा कुल दस इस परिवार दे अते तिन क्रू मेंबर्स दी एक हवाई हाथ से विच होई मौत जुलाई नौ उन्निस सो चुरानवी दी ओकटना जो की एक बहुती पैंकर हवाई हाथ सा सी जिस विच की पंजाब दे सिटिंग राजपाल सुरिंदरनाथ दी मौत होई सी इस रिपो जो आज दिस वीडियो रिपोर्ट पिच गवर्नर सुरिंदरनाथ दा हवाई हाथ सा केवे हुंदा है आज उस नूं स्टडी करांगे ते उस हवाई हाथ से तो बाद गवर्नर सुरिंदरनाथ दी मौत तो बाद जड़ाएक वावाल माचदा है ते लखा करोणा और उपे दी करंसी जड़ी पंजाब राजपवन्तों मिल दिया है उस दे कुछ आसपेक्ट्स होते चांड़ना पाउन दी कोशिश करांगे कटना जड़ी है ओ बेसिकली जुलाई 9 1994 है जिस दोरान की ओ बीच क्राफ्ट सूपर किंग 200 एक पंजाब सरकार वन नो नमा एक्वाईर कि होंदे ने उना दे बेटे जड़े विक्रम मलोतरा आते उना दी पत्नी रेखा अते इस देनाल ही दो होर रिष्टेदार होंदे ने जिना देनाल तकरीबन चार होर चोटे-चोटे जड़े बच्चे जिनादी उमर 10 साल तो भी काट होंदी है ओ इस एरक्राफ्ट दे विच सवार कर रहे होंदे ने बीच्क्राफ्ट सूपर किंग 200 इस एरक्राफ्ट दे विच तकरीबन 9 लोका दे कुल बैठन दी समरत्ता सी दो क्रू मेंबर ते 7 होर मेंबर इस विच बैठ सकते सान लेकिन अदस है जानदा है कि इस हवाई जहाज दे विच टोटल 13 लोग सवार स संते 10 मेंबर जड़े सी गवर्नर सुरिंदर नादे परिवार दे सान एक कपैस्टी तो वद सी लेकिन इस दे बावजूद ए उडान परीजान दी है कटना दा पहला दे दनने है क्योंकि इस पूरे केस दे विच इक बाद दे विच जुडिशल जड़ी इंक्वारी सी हादसा के में हुए है उस उत्ते में बाद वी चामाँगा सब तो पहला में तुम दासना कि हादसा वापर दा के में है नौ जुलाई 1994 नू सवेरे तकरीबन सड़े आठ वजे गवर्नर सुरिंदर नाथ रते नौदा परिवार चंडिगर दे एरपोर्ट पहुंच दा है ज उस वक्त इस प्लेन दे पाइलटना दी गालबात एक अगली उडान जेड़ी की अर्चना एरवेस दे उडान होंदी है उस दे नाल होंदी है अर्चना एरवेस दे जेड़े भी पाइलट होंदे ने ओ जेड़ी जानकारी थ्रू एर कंट्रोल या एर ट्राफिक दे नाल ज पूंतर जो की बेसिकली एक वैली दे विच एर स्ट्रिप हुंदी है, हॉल्टीचूड तकरीबन तिन हजार फुट तो उत्ते दी उचाई दे उत्ते हुंदा है, तो चंडीगर दे एरपोर्टो सिद्धा पूंतर दे विच इस उडाने उत्तरना हुंदा है, तकरीबन वी मि मौसम खराब हुंदा है, यानि कि बद्दलवाई जड़ी बनी हुंदी है, उस दी जानकारी पाइलेट्स नो पहला देती गई हुंदे है, लेकिन इस दे बावजूद भी पाइलेट्स कोई अलाम नहीं रेस किता गया हुंदा, यह नहीं दिखिया गया अंदा भी मौसम ज हाल मेल दे बिच रहना हुंदा है, एक चंडीगट बेस्ट हुंदा है, दे दूसरा पूंतर दा एर ट्राफिक कंट्रोल हुंदा है, आखिरी जड़ा मैसेज इस एरक्राफ्ट दे पाइलेट्स नो नौ बच के दो मिनट ते रिसीव होया हुंदा है, जिस दे बिच की मैसे हुंदा है, जो की कैप्टन या पाइलेट इन चीफ जड़े इस विमान दे हुंदे ने, RDS संदू, इस दिनाली उना दे को पाइलेट जड़े हुंदे ने, परगट सिंग हुंदे ने, उना वननो एक नौलेज किता जान दा है, नौ बच के तिन मिनिट तो बाद इस विमा हुंदे ने, कोई जानकारी ने मिल दी, लेकिन उस वक्त जिड़ा, जिड़ी कटना वापरी हुंदी है, जिड़ा हाथ सा वापर हुंदा है, ओ एह हुंदा है कि एक पहाड सामने आन दी वजा नाल ते इस हवाई जहाज दे काफी लो अल्टिचूट ते फ्लाई करन, यान परा नाल तकरीबन 15 जड़े पेड हुंदे ने, जड़े पक्खे हुंदे ने हवाई जहाज दे, ओना दे नाल ते परा दे नाल 15 पेड जड़े हैगे ने, ओ भी वड़े जान दे हैगे ने, जिस तो बाद की जहाज कई टुकड़ें विच टूट जान दा है, जा फ्यूज जड़े में बाड़ी हुंदे जहाज दी, उस दे कई टुकड़े हो जान दे ने, एक बहुती तेज स्पीड दे उते इस जहाज दे टुकड़े या इस जहाज दे कई हिस्सें चबंडे जान कारण जिनने भी लोग इस विच सवार हुंदे ने, ओना दे जड़े शरीर हुं गुजर हुंदा है जो की एक बहुती रिमोट एरिया हिमाचल प्रदेश दा जित्ते की किसी दा आना जाना भी बहुत ऑखा हुंदा है, दुरलब हुंदा है, तो उस गुजर दे कारदे बिलकुल सामने एजड़ा एरक्राफ्ट है, उस दा मलबा तकरीबन 900 मीटर तक उस गुजर जिस दाना जीतु हुंदा है उस दे कारदे सामने बिक्रापया हुंदा है, इस हाथ से न उसने अपनी अखनाल फेका हुंदा है, जिस दो बात की ओन दा है तक रिम मन्या जान दा है कि उसनों कई कैंटे लग देने, तकरीबन 2 कंटे दा सफर करके, ओ 10 किलोमीटर पैदल तूरता है जिस्तो बाद की जाके ओ नेडला जड़ा उत्वे दा पुलस थाना होंदा है उत्थे इस चीज़ दी जानकारी दनता है जिस्तो बाद की पुलस नूँ पता लगता है जानकारी पुलस को तकरीबन सट्डेक 11 मजे मिल दी है इस दुरान जड़ा एर दॉक्टर जड़े होंदे ने उड़ाना पारदे ने लेकिन मौसम जड़ा है हिमाचल प्रदेश दे उस बिलासपूर ते सुंदर नगर दे स्ट्रेश दे दुरा दरम्यान बदलवाई होंदी है ते मौसम ठीक ना होंद कारण जड़ा ट्रेस नहीं हो पान दियो एक्सिड जड़ा विमान है और तुर घटना गरस्थ होया होंदा है उथे पहुंचन दे विच तकरीबन चार कंटे दा समा रेस्क्यू टीम नू लगदा है साधे तिन चार बज़े जाके तो पैर बार टीमा उथे साइट ते पहुंच देने जदों की सारे लोग इंक्लूडिंग ग बादसासी जिस विच की कि सिटिंग गवर्नर ओवी ओस ट्रबल्ड स्टेट दा क्योंकि गवर्नर सुरेंदर नाथ को लोसवक्त पंजाब दाता चार्ज होंदा है इस देनाली एडिशनल थे वरदीक चार्ज होना को लिमाचल प्रदेश दा होंदा है और अदा बेटा भी हिमाचल प्रदेश देविच डेपूटी कमिश्टर होंदा है तो सुनिदर नाथ दी मौत तो बाद इस पूरे देपूरे हवाई हाथ से दी एक पूरी व्यापक जड़ी है इंक्वारी कितनी जान दी है एक तकनीकी पाक्तों एक लाग इन्वेस्टिकेशन शुरू होंदी है जिस देविच की किस तरीके ने अलाग अलाग लेवल दे उत्ते फेलियर हो सकता है मेकैनिकल इंजन फेलियर या फिर कोई हुमन एरर इस देनाली एक नयाई की जड़ी जांच है ओ हिमाचल प्रदेश दे जड़े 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 ने बाद देविच रिटार होए पूरण तथ इस पूरे दे पूरी हवाई उड़ान दे नाल जुड़े होए सामने आन देने फाइंडिंग्स अपने आविच काफी अखा खोल देन वालिया ने इस इंवेस्टिगेशन देविच अलाग अलाग पक्खों को किती जान दी है क्योगि किसी भी एर इंवेस्ट और नाथ पंजाब दे गवरणर पंजाब दे सब्तो नाजूग दौर दे विच संद शुरॉती फेस दे विच एंजलाग दा है वी एक होई खाड़कू वारदात हो सकती है कोई हमला हो सकता है कोई साबोटाज या शरारत हो सकते लेकिन इस नोㅠㅠ दे पाइलेट संदडू हो होंदा सो पहला था सब्तों पहला इस साबोटाज दे अंगल नो रूल आउट किता जांदा उस तो बाद फिर मेकेनिकल या टेकनिकल फेलियर दी गालवात होंदी है इस दौरान जड़ी कमिशन है और अलाग अलाग देशां दा दौरा करती है अमेरिका जित्ते की जहाज हों विच उसे साल 1994 विच जनवरी दे महीने दे विच दौराई गई होंदी है तो उस पक्षों पाइलेट दो ही ट्रेंड होंदे ने इस एरक्राफ्ट दे किसी भी टेकनिकल या मेकेनिकल फेलियर दी कोई भी जानकारी ना था एर ट्राफिक कंट्रोल को लोंदी है नाहीं बा डिजा सो किल्लो तो काट इस हवाई जहाज पार हुंदा है ते 17-100 किल्लो तो काट जरी समरथः वाले एरप्लेन या हवाई जहाज होया कर देने उना विच उस तरीक के दा जड़ा एक्विप्मेंट हुंदा है जिस दे विच की ऐल्टिचूड दे मतलख वार्निंग देन वो होंदा है मनुखी एंगल ते यानि की human error वो इंसानी चूप जो की pilot आवलनों होई होंदी है इस case दे विच investigation ते inquiry दी जड़ी रिपोर्ट आ दिया है उस दे विच पूरी दी पूरी इस कटना इस हाथ से दी जड़ी जिम्मेबारी होंदी है वो पाइलट आउते पाई गई होंदी है उस दे कई अधार या कई बेस इस कमिशने ले जिस विच की सब तो प्रमुक गाल एस ही अलाग अलाग पॉइंट जड़े कमिशन ने स्टड़ी किते उस विच कैप्टन जड़े RDS संदू सन उना वलनों एक रात पहला है निक आठ ज C90 दी था ये बीच क्राफ्ट सूपर किंग 200 एरक्राफ्ट नों ले लया गया C90 दी कपैस्टी होर भी काट सी सो इस एरक्राफ्ट नों लेया इस वस्ते गया सी क्योंकि गवर्नर हाउस या राजपवनवल नों जादा मेंब्रा दे पूंतर या कुलू जान दी गलबाद सा ओवर्लोडिंग दी ओवर्लोडिंग हाला कि चार बहुत चोटे चोटे बच्चे सान सो उस तरीक के दी लोड़ ला फैक्टर एड़ा वड़ा नहीं सी लेकिन जे ओ रूल्स नों फॉलो किता गया होंदा यानि की जड़ी समरत था सी हवाई जहास दी नौ बंद्या नों ता गया होंदा था कटो कट चार जानना हो और बासक्दियां सी तीसरा जड़ा एंगल इस कमिशन ने कोख्या ओ एसी की कैप्टन RDS संदू या फिर इस केस दे बिच पंजाब सरकार था एक जड़ा फ्लाइट डिस्पैचर सी जिसनाना बलविंदर सिंग सी उसने जेड़ी कि गवर्नर देनाल ये जड़ा जहाज है और किन्ने वज़े लैंड करेगा पूंतर देविच सो इस तरीकी दी बड़ी बेसिक जड़ी जानकारी सी ओं मिसिंग सी एक होर बहुत वड़ा थे महत्तपूरन टेकनिकल जड़ा पाक सी ओं ए सी कि ए जड़ी फ्लाइट सी ओं व कुछ उड़ान नूँ पढ़ दा है ये उड़ान अक्सर ओस हलाद देविच परी जान दिया जड़ों की मौसम बिल्कुल साफ होवे यानि किसान नूँ क्लियरली दिस पारे होवे विची कित्थे जा रहे हैं साड़े उटे थले अगे पिछे की है काफी हद तक साफ मौसम देविची इस तरिक के दिया उड़ाना पडियां जान दियान ले सो विए फफार रूल दे तहत ही एउडान नूँ परे जान दी जाम लभात किती गई एक हो दो एई फार रूल जो की इंस्टूमेंट गाइडिड होन दा है इन्सटूमेंट फ्राइड होन देविच तहर क यह जड़ा रूट सी इसनों एक IFR रूट दे तहत अपरेट किता जाना सी यानि कि instrument guided tour या flight इसनों होना चाहिदा सी जड़कि इसनों एक VFR दे रूट दे तहती फ्लाइट दे तहती conduct किता गए जोकि अपने विच बहुत वड़ी कमी सी इसे कारण कोई भी जड़ी सपोर्ट होन दी है किसी भी पाइलेट नों जोकि IFR दे जरीए मिल सकती है हमेशा ही किसी फ्लाइट दे दुरान जेड़े भी एरक्राफ्ट IFR फ्लाइट दे होते है रूट दे चाल रहा होंदा है उसनों एर ट्राफिक कंट्रोल वलों प्रॉपर जड़ी सपोर्ट मिल रही होंदी है मिलनी चाहे दी है जो कि IFR दे विच काफी हद तक नजर अंदाज कई वार कारती भी जान दी है ते उस दियाड़ी लोड भी नहीं होंदी क्योंकि मौसम आमोमन साफ होंदा है तो एक बहुत बड़ी कमी खामी सी लेकिन इस तो नाल ही जुड़ा हुआ एक बहुत ही महत्तपूरन पाकहोर सी ओ एसी की ऐजड़ा एर क्राफ्ट सी ओ इस रूट दे ओते पहली वार फ्लाई कर रहा सी पहली वार इस जहाज ने लैंड करना सी हुने बहुत वड़ा एक बहुत वड़ी अनगैली सी इस पाइलट दी पाइलट इन चीफ RDA संदू एक अनुभवी पाइलट ता सी लेकिन इस बीचक्राफ्ट सुपर किंग 200 जड़ा विमान सी इस नूँ पूंतर दी एर स्टिप ते पहली वार लैंड करवाया जा रहा सी एक रूल है एर ट्राफिक या एर सेफटी ना जुड़ा हुए बकाइदा जेड़े भी रूल कोडिफाई किते गएने उस बिच कोई भी पाइलट जे कदे भी किसी नमे टूर ते या नमे रूट ते अपरेट करदा या उसने नमी एर स्टिप या एर पोर्ट दोते लैंड करना हुँदा उसनों कटो कट विदाउट पेसेंजर दो या तिन अजेहियां फ्लाइट पहला उस बनों कंड़क्ट जुरूर कितियां गई या होनी है चाहिए दिया ने या फिर उसना को पालेट जिसने की बेशक उस देनाल पेसेंजर होन लेकिन ओ कटो कट जेहियां जड़ियां उडाना नू जेहे एर स्टिप से पहला दो या तिन वार उतार चुका हुए किसे होर सीनियर पालेट दी निगरानी है सो एक बड़ा इंपोर्टेंट नुकता सी जिसनों की एथे बाइपास किता गया गिनूर किता गया ए जड़ा एयरक्राफ्ट सी पहली बार इसनों इस रूटे तो रह जा रहा सी पूंतर दे विच आखिरी जड़ा एयरक्राफ्ट आर्डियस संदु ने दो साल पहला C-19 नू लैंड कराया सी 1992 दे विच उस तो बाद उनाने दो साल कोई भी लैंडिंग पूंतर दे विच नहीं किती सी ते एना दो साला तो बाद इस नवे एरक्राफ्ट दे होते इस हवाई पट्टी दे होते इसनों उड़ा तारंदी जड़ी कोशिश करना अपने आप दे विचे एक तरीके दी टेस्ट फ्लाइट या टेस्ट लेंडिंग कही जा सकती है तो इक गवर्णर तह उसे पूरे परिवार देनाल एक टेस्ट लेंडिंग एक तरीके दी एर-पाइलेट वा लौ किती जा रही सी तो एव एक बहुत बड़ी कमी सी च्योंकि बादे विचे inquiry investigation दोरान समने आई लेकिन एक होर बहुत ही ज़ादा ज़रूरी ज़ड़ा पक सी ओसी पाइलेटां उत्ते जड़ा दबा या प्रेशर सी हुन दबा एक स्यासी लेवल दा दबा इसनों समझा इस वास्ते जा सकता है क्योंकि इस बीच क्राफ्ट सुपर किंग 200 जड़ा विमा सी एसनों तकरीबन 40-45 मिन्टा विच कंड़ाट करना सी तकरीबन 69-10 वापसी करन तो बाद ऐसे एरक्राफ्ट दे विच पंजाब दे ततकाली मुक्हमंत्री बेंद सिंग ने लुद्याना दे एक समागम दे भी छिरकत करनी उड़ान पारनी सी फिर लुद्याना तो इस ए बरन नों उतारना है ते दूसरे चीफ मिनिस्टर नों वापस जाके पिक करना है अग्गे दया रूट उस दे माइंड दे विच रहा तो इस तरीके दा एक जड़ी डेडलाइन नों मीट करन दा जड़ा एक प्रेशर सी ओ भी रहा हो सकता है क्योंकि ए गल्ला बाता असी अ जड़ी चेती तो चेती जड़े रूट सुन जड़ी अलग अग ठामा ने ऊनानों कबर किता जाया कई जड़े पालेट हुंदेने ओ स्टैंड लेलन दे हुंदेने लेकिन कई पालेट स्टैंड नहीं लेपान दे ते पॉलिटिकल बॉसस यह चड़े उनने मास्टन हुंद तरत भी बांजान दिया है क्योंकि फेवर्स भी जड़े इना लोकां तो लई जा सक दिया हुना हलाता दे विच अपने इना प्लिटिकल मास्टर्स नो कोई नराज करना नहीं चांदा जिस तरिके नल भी होना तो रिक्वार्मेंटा सही गलत कितियां जान दियाने उनना पूरा कर देने ते एदा एक सबूत एही सी विक ता गवर्न दे परिवार नू इस तरिके नल ओवरलोड कर ला गया जुरूत तो जादा लोका नू इस एरक्राफ बठाया गया एरक्राफ जड़ी बेसिक जानकारी सी भी केड़ा रूट होना सी VFR, IFR प्लस जड़ा ऑल्टिचूड एक बहुत जड़ी काल मैं दास्ती पूल गया कि जड़ा एक उचाई सी जिस उचाई ते उत्ते इस विमान नू उड़रे होना चाहिदा सी ए विमान जदो तुरुपटना ग्रस ह समझा जान दा भी उस तो काफी हेठा उड़ रहा सी यानि की पाइलटा नू इस ट्रेन दा आइडिया नहीं सी थे अपनी फ्लाइट अपनी हाइट तो जड़ी काफी लो एक उड़दा प्या सी एक कारण मन्या जासा दा भी पूंतर दे स्ट्रेश दे उत्ते काफी समय तो चाली चाली पजाब जा फोट ते जड़े पेड़ सान उना पेड़ा दे विच एस हवाई जहाज दी जाके सिद्धी टक्कर हुंदी है तो पाइलटा दे पक्खों एक बड़ी बड़ी अंकैली एक ओवर कॉन्फिडेंस अपने पुलिटिकल मास्टर्स नो खुश करन दा जड़े बेसिक नियम है गेने एर सेफटी दे जड़े रूल्स है गेने उनना नो बाइपास करन दा जड़ा सिलसला है ओ इनक्वारी कमीशन ने एक बेसिक कारण मन्या एस दुरक अटना दी पूरी दी पूरी जिम्मेवारी एना पाइलेट्स ते ओवर कॉन्फिडेंस या पारी गिंटी जिन्हों कहा सकते हैं लखा करोड़ा नी गिंटी इसनों समझे जा सकते हैं अलांकि एक्जैक्ट अनुमान नहीं है भी किन्ना कैश उत्थों बरामत किता गया लेकिन जड़ियां उस दौर दे बिच खबरा चपियां उस दे बिच समझ भी चेया है भी पंज उनर सुरिंदर नादे परिवार ते उनर जड़ एक बेटा बचया उसने हमेशा ही डनाई किता हुना वलों कहा गया कि खबरा उडातियां गयां बादे विच किसी बारे कोई भी कुछ भी बोल सकता है एस बी चवान उसवत देशदे ग्रै मंतरी सन इंटरनल जड़ी मिनिस्ट्री सी यानि की यूनियन मिनिस्टर आफ स्टेट फर होम और रजेश पाइलट सन एदों जड़ों बात दे विच एना तो पुछा जानदा है ता एस बी चवान वलों इस चीज़ा जवाब एक वकर तरीक के नाल दिता गया उनने कहा कि जे जी ही कोई हलांकि उनने डिनाई किता भी राजपवन देविच्चों लखां करोणा दी करंसी मिली है लेकिन उनने गाल जरूर कई भी जे कोई ऐसी गाल है ताथ उसी इस सवाल जड़े है देश दे परदान मंतरी पीवी नरसिमार पुछो तो काफी सवाल खड़े कर देन वाली गाल बासी गवर्नर दी समझा जानदा सी भी ऐसी चवान ते रजेश पालेट दी भी आपस देविच कुछ जादा बाढ़ दी नहीं सी लेकिन एगल फैक्ट सी भी के इंदर सरकार तो एक बहुत वड़ा फंड जड़ा है जो जो की समझा एक है को जहाँ फंड सी जो की ओस सिक्रिट फंड दा हिस्सा हो सकता है जो की उना दिना देविच गवर्नर नूँ अक्सर दिता जानता सी के इंदर दे नुमाएं दे गवर्नर जो की पंजाब देविच जिडने भी अंडर कवर्र या कोवर्ट ऑपरेशन उस गलबाते कितने किते परदा पांदा होया बाद विच वेक्या गया कई मनुख्य दिकार जड़े संगठन सन कई मनुख्य दिकार वकील सन उनना ने बाद देविच हाई कोड ते सुप्रीम कोड़ दा दरवज्जा भी खड़काया पेटिशना जड़ियां सी दार किती आंग ओ एसी की पंजाब दे जड़े साफका फनैस मिनिस्टर बलवन्त सिंग सी जना दी खाड़कों वलनों गोली मार के हत्या करती गई सी उना दे एक जड़ा सेक्योरिटी दे बिच तैनात इंस्पेक्टर सी बक्षीश सिंग उसनों निलंबत कारता गया सी मुद्तल कारता गय सी जड़ों गवरनर सुरिंदर ना दी मौत हो जान दी है ते लखां करोणा रुपे दी रिकवरी दा जिकर आनदा है संपत्या ना भी बहुत बेवरा जड़ा सी उना देना भी जखवारा वीच छपया लेकिन ना दा इस केस दी सी बे जांच होई ना ही उस फंड दी पाता गया ते बाद दे विच इना नों कवर अप करता गया तो इस तरीक के नल एक बहुत ही आपा समझ सकते हैं कि उतार चड़ा पर या एक जड़ा स्टेंड सी तेन साल दा गवरनर सुरिंदर ना दा रहा ते आंत ओना दा एक अजहे दर्दनाक हवाई हाथ से विच होया जिस विच की ना सिर्फ गवरनर दी बलकि उना दे पूरे दे पुरे परिवार दी मौत होजा दी है ठीक उसे तर्जे उत्ते एह हाथसा समझा जा सथा जिमे की हाल ही दे देना विच जैनरल विपिन रावत देनाल होया उना दे भी पतनी जड़ी उना देनाल सफर का रहे लेकिन पार्ती फाच दे कई जड़े जर्नेल संद, कई जड़े फजी संद ओ उस एरक्राफ दे विश संद, ओ लॉस देश देले एक बहुत बड़ा लॉस ही लेकिन इस पंजाब दे गवर्णर, पंजाब दे हमाचल परदेश दे गवर्णर, सिटिंग गवर्णर दी इस हव वाइस रिकॉर्डर्ज या तमाम किसम दे जड़े एकुप्मेंट्स है गेने अल्टिचूट बॉर्निंग सिस्टम्स बगारा हुंदेने उननों हवाई जहाजान दे विच लाया जाना चाहिए इन्फोर्मेशन जो की इस कमिशन दे रिपोर्ट बिच दर्द है उस दे बेज उत्ते ही मेथोड़े सामने थोड़े नाल सांजी किती है फिलाल इस रिपोर्ट बिच आना ही बहुत बहुत तानवाद रितेश लखी अनप्लाग नाल तुसी बने रो रिपोर्ट्स नूं हुगा आरादन दे रो तानवाद